है एप्रीवन वेल्कम बैक टो और यूटिप चैनल माइंड सब्टेक्नो तो गाइस इगनु इस्टुएंड के लिए बहुत बड़ी अपडेट है जिनके एक्जामनेशन फर्वरी में होने हैं और काफी ज्यादा एक्जामनेशन फर्वरी या फिर होने दे उनके एक्जामनेशन को भी लेकर अपडेट है तो गाइस इस वीडियो में पने रहें वीडियो को एंट तक देखें ताकि आपकी जितनी भी कोईडिज हैं वो रिसॉल हो पाएं तो चलिए सुरू करतें दोस्तों आज की इस इंप ओडेट है और बात करेंगे इस वीडियो में इगनु के इंपोर्टेंट नोटेस के बारे में जो कि आज 14 दिसमबर को रिलीज किया गया है तो चलिए मैं दिखा देता हूं जो नोटेस आज इगनुने रिलीज किया है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं तो कॉईस यह है जो की इगनू ने यहाँ पर रिलीज किया है इसमें काफी important बाते हैं जो extension of examination form को लेकर है और assignment submission भी इसमें involved है देखे आप देख पारेंगे 14 दिसंबर 2020 मैं आपको दिखा देता हूं कि actual में पूरा notice है क्या और actual में यहाँ पर क्या क्या बदलाब किये गए इगनू में और dates को लेकर क्या संबंदित और new update है आप सभी के लिए वो भी speed में clear out कर दूंगा तो गाइस जैसा कि आप सभी को पता है आप सभी के जो examination थे दिसंबर में वो postpone कर दे गए थे फरवरी दक के लिए ठीक है तो इसके लेकर बड़ी बात यहाँ पर कही गई है कि आप सभी के जो last date थी 15 दिसंबर थी उसको extend कर दिया गया है जैसा कि आप सभी को पता है जो आपके examination थे वो extend किये गए पहले तो postpone किये गए और यहाँ प बता है जब तक एक fix schedule नहीं हो जाता कि examination को लिए proper guidelines तैनी हो जाती तब तक आपकी dates ऐसे ही postpone होते रहेंगे यह संभावना थी कि जो आपकी exam form की last date है और assignment submission की date extend होने वाली है और वैसा ही हुआ आज 14 December को इगनू ने एक दिन पहले ही means कि last date 15 December थी उससे एक दिन पहले ही एक notice जारी के जिसमें date को extend कर दिया गया मैं पता जिता हूँ आपको क्या क्या dates extend होई है तो गाइस पहली update है online submission of examination form for the term and examination December 2020 to be held in February 21st तो गाइस जिनके examination February में होने है ठीक है उन सभी के जो examination form है उसकी last date extend कर दी गई है ठीक है ओ 31st December 2020 अब हो गई है 15 December से यानि की आपकी date extend हो चुकी है ऐसा ही आपके assignment submission को लेकर भी है आप लोग देख पा रहे होंगे ठीक है उसके बाद में गाईस आपके submission of project है field work है मैं यहापे clear out कर देता हूँ project हैं आपके field work general and dissertation ECP internship term and examination जोकी examination form है basically वो सभी की dates आपकी extend कर दी गई है आपको एक clarify मिल जाए और authenticate जानने के लिए आप लोग एकनुपी site को visit कर सकते हैं महाँ पर यह official notice आपको मिल जाएगा और हमाई telegram चैनल पर भी जोड़े रहें ताकि आपको और update मिलती रहें तो दोस्तों पसंद आए वीडियो तो please comment box में अपनी जो भी queries या suggestion है तो comment box में मता सकते हैं आप लोग हमें इस्टा पर follow कर सकते हैं ताकि आपकी जितनी queries हैं उनको result कर पाएं और आपको update मिलती रहें तो दोस्तों thanks for watching this video मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक ले जैहिंद जैवारत बाए दोस्तों